Hello guys, welcome back to your favourite channel logical fantasy trick. इस वीडियो में दोस्तों बात करने वाला हूं राजस्थान जो कि टेबल टॉपर है और इसका मैच होने वाला है मुंबई के बीच में। अब मुंबई जो कि लगातार मैच हार रही थी, लेकिन इसने अपने पिछले कुछ मैचेस से सुधारा है अपनी जीत को, यानी चार में से तीन मैच जीत के आ रही है। लेकिन राजस्थान क्या विन रेट है इनका, सात मैच में छह मैच जीत के आ रही है। तो और ये जो मैच है ना, ये जयपुर में ही होने वाला है, ठीक है, यानी कि होम ग्राउंड होगा राजस्थान का। तो इस मैच में हम पूरी क्लैरिटी के साथ आपको बताएंगे कि आपको टीम कैसे क्रिएट करना चाहिए, खास करके इस पिच के बारे में बताने वाला हूं कि ये पिच कैसा बिहेव करेगा। फैंटेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, ना कि क्यूरेटर जैसा बताते हैं और आपको आपके ऊपर ऊपर से चला जाता है, वैसा नहीं। आपको पूरी क्लैरिटी से बताऊंगा कि ऐसे पिच पर कौन बैट्समैन अच्छा करेंगे और कौन बॉलर अच्छा करेंगे। गाइस, कुछ लोग नए भी आते हैं चैनल पे, उनको बताना जरूरी है कि जो चीजें हमने आखिरी मैच के अंदर किया था उसके क्या रिजल्ट्स थे। मैंने आपको स्पष्ट रूप से बताया था बड़े प्लेयर्स के बारे में कि जिनको ड्रॉप करके चलिए, लॉजिकल एनालिसिस दिया था, उसमें नाम था विराट कोहली का और सुनील नारायण का। हालांकि विराट कोहली का जो डिसीजन था अंपायर के द्वारा दिया गया वो अभी भी सस्पेंस में है कि वो सही था या गलत था। मेरी भी प्रतिक्रिया थी यार, जो वो इमोशनल मोमेंट था कि वो शायद गलत था, खैर जो भी हुआ, लेकिन जो प्रेडिक्शन दिया था उसके अकॉर्डिंग वही होता दिखा। ना सुनील नारायण कैप्टन बने और ना ही विराट कोहली कैप्टन बनते दिखाई दिए। इस वीडियो में भी, वो तो लास्ट मैच की बात है, ठीक है, इस वीडियो में भी मैं आपको पूरी चीजें बताने वाला हूं। ऐसे ही बड़े नाम आपको दिखेंगे, विराट कोहली, यशस्वी जायसवाल, जॉश बटलर, ठीक है, आपको ईशान किशन, किसको ड्रॉप करोगे, बड़े नाम दोनों टीम की तरफ से बॉलिंग सेक्शन में भी दिखेंगे। ट्रेंट ट्रेंट बोल्ट देखिए या जसप्रीत बुमराह देखिए, मैं सब बताने वाला हूं। ऑलराउंडर से हार्दिक पांड्या विकेट लेंगे कि नहीं, ये सब कुछ आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे जो, जो इंपॉर्टेंट है इस मैच में पिच रिपोर्ट है, उसको सही से समझ। वैसे तो इस मैच के लिए कुछ खासा न्यूज है नहीं, वैसे अभी भी संदीप शर्मा पे कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं है कि वो खेलेंगे या नहीं खेलेंगे, वो अवेलेबल रहेंगे या नहीं रहेंगे। लेकिन कुछ मैचअप जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो जायसवाल, सॉरी जायसवाल, हाँ, यशस्वी जायसवाल ने इस सीजन पावर प्ले के अंदर अपने विकेट्स गंवाए हैं। सात में से छह मैच के अंदर पावर प्ले के अंदर वो आउट होते दिखे हैं। और यही नहीं, बटलर को देखेंगे ना तो यहां पर देखेगा आपको कि वो ना बुमराह के अगेंस्ट में उनका खेल जो है वो स्लो हो जाता है, यानी स्ट्राइक रेट उनका कम हो जाता है। इनफैक्ट अगर आप देखें एक और प्लेयर है राजस्थान की टीम से, रियान पराग, जो उभरते हुए सितारों में से एक, उसने सबसे ज्यादा हिट लगाया है, सिक्स लगाया है। बुमराह और गेराल्ड कोएट्जी का देखेंगे ना तो लगभग दोनों मिला के 25 विकेट अभी तक ले चुके हैं मुंबई के लिए, जो अपने आप में एक ह्यूज नंबर होता है। यूजी चहल को देखेंगे तो इस वाले पिच पे हमेशा विकेट निकालते हैं। पिछला चार मैच हुआ है, चारों में विकेट निकाल करके ड्रीम टीम के अंदर आते दिखाई दे रहे हैं। तो हम इन सब पे हमारी नजर होने वाली है। ये मैचअप आपको याद रखना है। देखिए गाइस, कई बार यूट्यूब आपके पास हमारी वीडियो नहीं भेजेगा। क्यों? ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बहुत कम लोग सब्सक्राइब करके वीडियो देखते हैं। देखिए सौ में से तीस लोग केवल सब्सक्राइब करके देखते हैं। मैं सब्सक्राइब के लिए नहीं बोल रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि यूट्यूब पे आए आप जब भी, और अगर आप टीम बनाते हो, अगर आप खेलते हो, पूरी क्लैरिटी अगर आपको चाहिए यूट्यूब पे सर्च करिए किसी भी टाइम, मैच के एक घंटे पहले भी logical fantasy trick today match हमारी वीडियो को सर्च करके देखा करिए। कई बार यूट्यूब आपके पास हमारी वीडियो नहीं भेजेगा। अगर आप सही टीम बनाना चाहते हो, अच्छे से ग्रैंड लीग खेलते हो, तो सर्च करके जरूर देखा करिए। अब इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले डिटेल पिच रिपोर्ट बताऊंगा, और जो डिटेल पिच रिपोर्ट हम देखेंगे फैंटेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसके हिसाब से दोनों टीम का पिच बिहेवियर के हिसाब से कंपैरिजन करेंगे प्लेइंग इलेवन का, ठीक है। पिच कैसा है उसके हिसाब से दोनों टीम के प्लेयर्स कैसा परफॉर्म करेंगे, यानी एक टीम के बैट्समैन को कंपेयर अलग करेंगे, बॉलर का अलग करेंगे, ये चीज हम देखने वाले हैं। बुमराह के सामने कौन बॉलर बैट्समैन स्ट्रगल करेंगे राजस्थान के, और उसके बाद ट्रेंट बोल्ट के सामने कौन बॉलर बैट्समैन स्ट्रगल करेंगे मुंबई के। चार से पांच प्लेयर को सीधे सीधे ड्रॉप करेंगे। और उसके बाद दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको एक रुपए में पांच मेगा कॉन्टेस्ट खेलने के ऑफर भी बताने वाला हूं। ये बहुत अमेजिंग ऑफर होने वाला है आप सबके लिए। मेगा ग्रैंड लीग अगर आप खेलते हो तो वीडियो में आगे बताऊंगा, आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा। चलिए सबसे पहले पिच रिपोर्ट पे चलते हैं। दोस्तों अभी तक जो चार मैच हुए उसमें ऑफिशियली अगर आप क्यूरेटर के द्वारा बनाए पिच को समझेंगे ना, मैं आसानी से समझा देता हूं। ये जो पिच है ना, ये देखिए आखिरी मैच हो या फिर उससे लास्ट वाला मैच हो, सबके अंदर अगर आप एवरेज निकालोगे कॉमन चीजें, आपको पता चलेगा कि ये एक बहुत अच्छा विकेट होता है। जो पिच जो है ना वो हार्ड होता है, लेकिन थोड़े बहुत ग्रास होते हैं। आप एग्जैक्टली यहां पर देख सकते हो कि थोड़ा सा हमें ग्रास देखने को मिलता है। यहां भी देख सकते हो आप यहां पे और यहां भी देख सकते हो। अब ग्रास का मतलब क्या होता है, ग्रास कवर जैसे होता है तो आपको पेसर बॉलर जो होंगे ना उसको एक्स्ट्रा हेल्प मिलेगा, उसके उसके पेस में जो है ना वो और बढ़ोतरी हो जाएगी, अच्छा बाउंस हासिल कर पाएंगे, तो एक्स्ट्रा पेस यहां पर मिल जाता है थोड़ा सा ग्रास होने के वजह से। और यही रीजन है, यही रीजन है कि नए बॉल से जो बॉलर बॉलिंग करते हैं उनको एक्स्ट्रा मूवमेंट मिलता हुआ दिखाई देता है। हाँ, एक और चीज है, अगर आप आगे बढ़ोगे तो the spinners will get some turns as well, यानी कि गेम जैसे जैसे प्रोग्रेस होता है तो गेम थोड़ा सा स्लोअर साइड पे भी जाता है और स्पिनर्स को थोड़ा हेल्प भी मिलता दिखाई देता है। So highly batting friendly pitch है, पिच हार्ड होता है, थोड़ा सा स्पिनर, स्पिनर्स को टर्न मिलेगा बाद में, लेकिन पेसर्स को इनिशियल ओवर में मूवमेंट मिलता दिखेगा। तो यही एक पॉइंट हो जाता है कि कौन वो बॉलर है जो इनिशियली मूवमेंट करा सकते हैं, ठीक है, कौन वो बैट्समैन है जो हार्ड सरफेस होने पे अच्छा खेल सकते हैं और किस बैट्समैन को मूवमेंट से दिक्कत होती है, जो आउट हो सकते हैं मूवमेंट से। ये सबसे बड़ा टर्म है जो मैं आपको अगले पेज पे चलिए बताता हूं। अब यहां पर ध्यान से समझेंगे ना तो मैंने स्पष्ट रूप से सारी चीजें लिख रखी है। चार मैच हुए हैं, उस चारों मैच में अगर आप देखोगे तो टोटल 37 विकेट गिरे हैं। 37 विकेट के अंदर 15 विकेट जो है ना वो गिरे हैं दोस्तों पहले बॉलिंग के अंदर, और 22 विकेट गिरे हैं सेकंड बॉलिंग के अंदर। उसमें पेसर्स को जो विकेट मिला है दोस्तों वो मिला है तेईस विकेट और स्पिनर्स को मिला है केवल 12 विकेट। तेईस विकेट किसको मिला है? पेसर्स को, यानी कि ज्यादा विकेट कौन लेके जा रहा है? पेसर्स लेके जा रहा है, स्पिनर्स ले रहा है कितना? बारह विकेट, मतलब ऑन एन एवरेज तीन विकेट ये हर मैच के अंदर स्पिनर्स को मिल रहा है। मतलब क्या है कि बहुत ज्यादा टर्न नहीं है इस पिच पर, क्लियर है। उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे ना तो आपको एक चीज बहुत स्पष्ट रूप से मैं बता दूं, जो बताने वाला हूं उसको समझिए गौर से। हर मैच के अंदर एक ओपनर इस पिच पर फ्लॉप होता दिखाई देता है, उसका साफ साफ क्लियर रीजन ये है। और हर मैच के अंदर हर इनिंग में आप देखोगे, ठीक है, हर इनिंग के अंदर एक ओपनर फ्लॉप होता है। क्यों? क्योंकि न्यू बॉल से, न्यू बॉल से मूवमेंट होता है और जो भी बैट्समैन मूवमेंट के सामने स्ट्रगल करते हैं वो आउट होते दिखाई देते हैं। इसका मैं प्रूफ भी देना चाहूंगा आपकी स्क्रीन पे। ये रहे चार वो मैचेस, ठीक है, चार पांच मैच, ये पे, ये डेटा मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन फिलहाल आप ये समझिए।
ये जो चार मैचेस है, इन सब में देखिए आप, यहाँ पर आपको दिखेगा ना तो क्विंटन डिकॉक है, ना बटलर है इस वाले मैच में, ड्रीम टीम के अंदर। कौन है यहाँ पर? आप देखिए, गौर से देखिए, जायसवाल आ रहे हैं, ठीक है, और यहाँ पर यहाँ पे अगर जायसवाल स्कोर भी किए थे तो 24 रन का यही सिर्फ़ बनाए थे। इस वाले मैच में देखिए, दूसरा मैच जो इस पिच पर हुआ था, इसमें ना जायसवाल है ना बटलर है। ठीक है, केवल और केवल मिशेल मार्श आपको दिखेंगे यहाँ से, ठीक है, मिशेल मार्श दिख जाते हैं और यहाँ से वार्नर दिख जाते हैं, और मिशेल मार्श भी जो है ना वो भी तेईस ही रन बनाए थे, यानी कि दोनों ओपनर यहाँ भी नहीं है। इस वाले मैच में तो जायसवाल डक पे ही आउट हो गए थे, इसी पिच पे हुए थे। इस वाले मैच के अंदर बटलर ड्रीम टीम के अंदर फिर से गायब है। कहने का मतलब यह है कि जो भी प्लेयर मूवमेंट के सामने थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं, यानी एक ओपनर फ्लॉप होता दिखाई देता है हमें इस पिच पर। अब एक और चीज हमें ध्यान क्या देना है, देखिए सैंतीस विकेट में जो पंद्रह विकेट है ना वो पहले बॉलिंग में गिरा है, अब बाईस और बाईस विकेट जो है ना वो गिरे हैं सेकेंड बॉलिंग में, तो हम पहले बॉलिंग के कम ही बॉलर लेंगे, सेकेंड बॉलिंग के ज्यादा बॉलर लेंगे अगर हमें लेना भी होगा तो ये चीज आप करके चलना। हाँ, एक चीज बस स्पष्ट रूप से मान के चलिए कि पेस बॉलर को ही ज्यादा हेल्प रहता दिखाई देगा। बाकी रन की बात करें तो रन हर मैच के अंदर बनते आ रहे हैं, देख लो आप यहां भी बन रहे हैं एक सौ तिरासी, दो सौ पंद्रह, यहां भी बन रहे हैं, यहां भी बन रहे हैं, यहां भी बन रहे हैं, तो ये चीज हमें देखने को मिल रहा है। रन अच्छे खासे बन रहे हैं और रन बनेंगे आज भी, लेकिन जो हम रिस्क लेंगे वो ओपनर पे लेंगे और कौन प्लेयर मूवमेंट कराएगा कराएंगे उसके हिसाब से लेंगे। ये वही चीज हमने लिख रखा है, पेस तेईस, बाईस स्पिनर्स, बारह स्पिनर्स, ये चीजें। अब मैं आगे लेके बढ़ता हूं, और ये तो पिच की बात होगी यार, जब ये दो टीम आपस में मैच खेलते हैं ना, राजस्थान और फिर मुंबई, तो भी आप देखोगे ना तो आपको एक एक ओपनर फ्लॉप होते दिखाई देंगे। ये तीन मैच 2022-23 का हमने लगाया है, यहां पर आप गौर से देखिए आपको रोहित शर्मा और ईशान किशन दिखेंगे, तो यहां पर यहां पर जायसवाल नहीं दिखेंगे, ठीक है, केवल और केवल बटलर दिखेंगे। यहां पर अगर आप देखेंगे तो आपको बटलर दिख जाएंगे, ठीक है, तो फिर यहां पर अगेन जायसवाल नहीं दिखाई देंगे, ठीक है। यहां पर ईशान किशन है तो रोहित शर्मा नहीं दिखाई देंगे, यहां पर देखेंगे ईशान किशन दिख जाएंगे तो फिर अगेन रोहित शर्मा नहीं दिखाई देंगे, जायसवाल है तो बटलर नहीं दिखाई देंगे। समझ रहे हो, एक एक ओपनर जायसवाल बटलर ओपनिंग करते हैं, रोहित शर्मा ईशान किशन करते हैं, एक एक ओपनर यहां भी जब जब मैच होता है तो फ्लॉप होते हैं। और इस पिच पर भी जब जब मैच हुआ है चहल हर मैच के अंदर, ये मैं ये लीजिए मैं दिखाई देता हूं, चहल हर मैच के अंदर ड्रीम टीम के अंदर है। यहां देखिए चहल, यहां पर देखिए चहल, यहां पर देखिए चहल, तो जो क्वालिटी स्पिनर है चहल को हम अपनी टीम में कंसिडर करेंगे। आगे मैं बताऊंगा कि कैसे कंसिडर करके चलने वाले। होपफुली आपको पिच बहुत अच्छे से समझ में आया हो। अब यहां पर दोस्तों ये जो गलती लोग कर रहे हैं ना, अभी मैंने स्पष्ट रूप से समझा है कि कैसे आपको एक ओपनर पर रिस्क लेना है और कैसे एक एक ओपनर फ्लॉप हो रहा है। फिर भी लोग गलती क्या कर रहे हैं, लोग गलती यही कर रहे हैं, दोनों ओपनर के साथ जा रहे हैं, बटलर को भी लेना है आपको और जायसवाल को भी लेना है, ईशान किशन को भी लेना है और रोहित शर्मा को भी लेना है और ग्रैंड लीग भी जीतना है। कैसे मुमकिन है मेरे भाई? वही चीजें मैं आपको वीडियो में समझाता हूं कि आप रिस्क कहां कहां ले सकते हो। जिस दिन सारा रिस्क काम कर गया, सारा एनालिसिस काम कर गया, उस दिन आप इजीली इजीली विन कर जाओगे। तो यही चीज आपको नहीं करनी है, रिस्क हम लेंगे एक एक ओपनर पे, ये बात ध्यान देकर चलना। बाकी बॉलिंग सेक्शन से भी हम बताएंगे अभी आपको, कैप्टन वाइस कैप्टन में भी लोग, लोगों, लोगों की गलती क्या है। यहां से देखिए रियान पराग वाइस कैप्टन है और कैप्टन यहां पर रोहित शर्मा को करके चल रहे हैं। आज कैप्टन रोहित शर्मा होंगे या नहीं, चलिए मैं आगे बताना शुरू करता हूं। अभी तक का पिच रिपोर्ट ये रहा, फाइनल पिच रिपोर्ट TELEGRAM पे।
फाइनल टीम भी मैं TELEGRAM पे देता हूं, तो TELEGRAM से जा, जाकर के जरूर जुड़िए, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं यही कह सकता हूं। TELEGRAM पे डबल हेडर का जो मैच होता है तो सेकंड मैच हम कवर नहीं करते, उसकी भी टीम मैं देता हूं। अभी न्यूजीलैंड और पाकिस्तान का टी ट्वेंटी सीरीज चल रहा है, उसकी भी टीम देता हूं, और वो बहुत अच्छे से एनालाइज करके बनाया गया टीम होता है। तो आप लोग TELEGRAM से इसके लिए ज्वाइन करिए अगर आप एक्स्ट्रा विनिंग भी करना चाहते हो तो। अब दोस्तों मैं आगे बढ़ रहा हूं और हेड टू हेड रिकॉर्ड देखेंगे तो मुंबई का पलड़ा भारी दिखेगा, भारी दिखेगा, लेकिन राजस्थान काफी फॉर्म में है। राजस्थान इतना फॉर्म में है कि इनके बॉलिंग लाइनअप के सामने मुंबई का बॉलिंग लाइनअप तो बुमराह अकेले क्या ही करेंगे, बुमराह अकेले से एक एक सिंगल प्लेयर से टीम नहीं जीतती है, नहीं तो आरसीबी हमेशा जीता करती, बात समझ रहे हो। तो यहां पर हम क्या करेंगे ना, कंपैरिजन में देखें तो टॉप ऑर्डर प्लेयर चाहे जायसवाल हो, बटलर हो, संजू सैमसन, रियान पराग हो या फिर ध्रुव जुरेल, चार प्लेयर तो आप आंख बंद के ट्रस्टेड मान के चल सकते हो राजस्थान की टीम से। मुंबई में भी काफी ट्रस्टेड दिखेंगे आपको, यहाँ से ईशान किशन ट्रस्टेड है, रोहित शर्मा ट्रस्टेड है, सूर्य कुमार यादव ट्रस्टेड है, तिलक वर्मा ट्रस्टेड है, पांड्या ट्रस्टेड है। लेकिन यहां पे ये जो दो प्लेयर है इसमें से रिस्क किस पे लेंगे हम, और यहां से जो दो प्लेयर है इसमें से किस पे रिस्क लेंगे। जो भी प्लेयर मूवमेंट के सामने स्ट्रगल करते हैं उन पे हम रिस्क लेके चलेंगे। ये बैटिंग की बात होगी, बैटिंग लाइन दोनों का ऑलमोस्ट सिमिलर है, लेकिन बॉलिंग में डिफरेंस है। बॉलिंग में आप आएंगे, यहां पर हमारे पास ट्रेंट बोल्ट, आवेश खान, कुलदीप सिंह, यूजी चहल का नंबर आता है, जो ऑलमोस्ट सारे के सारे पिक करने वाले प्लेयर है। लेकिन यहां आप आएंगे तो एक केवल गेराल्ड कोएट्जी और जसप्रीत बुमराह को छोड़कर बाकी प्लेयर पे आप उतना ज्यादा भरोसा नहीं दिखा, दिखा पा रहे होंगे। जैसे यहां पर श्रेयस गोपाल ही देख लिया, आकाश माधवाल ही देख लीजिए, या फिर मोहम्मद नबी की बात करें, या फिर हार्दिक पांड्या की बात कर ले, ठीक है। तो आज इस मैच में दो से तीन प्लेयर ही बॉलिंग में ही हम स्विच करने वाले हैं मुंबई के टीम से। यहां से हम स्विच करेंगे मुंबई के दो तीन बॉलर बॉलिंग ऑप्शन में में से ही। बाकी मुंबई की टीम में इंपैक्ट में कौन आ जाएंगे, यहां पर स्काई है और आकाश माधवाल है, है ना, कंसीडरिंग पहले बैटिंग पहले बॉलिंग। यहां पर आप आएंगे तो राजस्थान की टीम में कौन आ जाएंगे, कुलदीप सिंह है, सब्स्टिट्यूट में कौन आ जाएंगे, बटलर, बटलर या जायसवाल, और इंपैक्ट में कौन आ जाते हैं यहां से, कुलदीप सेन। अब ओपन डेथ बॉलर बताऊं दोस्तों, उससे पहले ये दो वीडियो अगर आपने नहीं देखा प्लीज इस वीडियो को देखिए, क्योंकि इसमें जो पांच मिस्टेक्स आप करते आ रहे हो वो नहीं करना है। कुछ नए लोग आते हैं उनको मैं बता दूं, ये तीन टीम फॉर्मूला वाली वीडियो भी जरूर देख लेना। इसमें आपको अभी आधा आईपीएल तो चला गया है, लेकिन इस आधे आईपीएल को भी अगर आप बचाना चाहते हो ना तो पागल मत बनो, छह और बीस या फिर सौ टीम के चक्कर में मत पड़ो, ये तीन टीम वाली फॉर्मूला को सीखो और फिर अपनी टीम बनाओ। बाकी मैं चलिए डेथ बॉलर बताता हूं। सबसे पहले राजस्थान की टीम की तरफ से पावर प्ले के बॉलर ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे आज के इस मैच के लिए। सो राजस्थान की टीम में देखेंगे ना तो पावर प्ले के अंदर बॉलिंग कौन करेंगे, ट्रेंट बोल्ट और आवेश खान। कौन करेंगे, ट्रेंट बोल्ट, आवेश खान। डेथ में कौन करेंगे, कुलदीप सेन और आवेश खान। पूरे चार ओवर बॉलिंग यहां से कौन करते हैं इनकी टीम की तरफ से, बहुत आसान है, क्लियर है, ट्रेंट बोल्ट करते हैं, आवेश खान, यूजी चहल, कुलदीप यादव, कुलदीप सेन, रविचंद्रन अश्विन, यह आपको करते दिखाई देते हैं। बाकी दोस्तों बताया अगर हम आपको मुंबई की टीम से, तो मुंबई की टीम में भी बहुत स्पष्ट रूप से आपको पता होगा, फिर भी बताता हूं। पावर प्ले के अंदर कौन करेंगे, गेराल्ड कोएट्जी, बुमराह, और डेथ में आकाश माधवाल के साथ बुमराह करेंगे। पांड्या भी अपनी मर्जी चला करके कभी कभार प्रकट हो जाते हैं, चांसेस कम है कि वो होंगे क्योंकि परफॉर्मेंस आ नहीं रहा है। पूरे चार ओवर बॉलिंग कौन करेंगे, बुमराह, कोएट्जी, आकाश माधवाल, पांड्या, ये पूरे चार ओवर करेंगे। ओवर जो कटेंगे श्रेयस गोपाल और फिर रोमारियो शेफर्ड में कटेंगे।
अगर वेन्यू से थोड़ा टर्न रहा और फिर मुंबई सेकंड बॉलिंग करती है, ठीक है, फिर यहाँ पर श्रेयस गोपाल जो खेलते हैं ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, इस बात का ख्याल रखना, याद रखना। कैसे लेना है मैं चलिए आपको बताता हूं। दोस्तों अगर हमारे Instagram पे नहीं हो तो जरूर आइए, आपका मोस्ट welcome. वहां पे मैं आपको स्पष्ट रूप से समझाता हूं, बताता हूं, कई बार लॉजिक समझाता हूं। वहां पे तो तीन चार तरीके के ऐसे लॉजिक दिया हूं, लॉस दिए हैं हमने फैंटेसी के जो काफी कारगर होते हैं और काफी वर्क करते हैं। इसके लिए आइए Instagram पे, एक मिनट के अंदर आपको सारी चीजें मैं आपको स्पष्ट रूप से समझा दूं। अब आज के इस मैच का स्ट्रक्चर क्या होगा वो बता देता हूं। स्ट्रक्चर मतलब हम किस सेक्शन से कितने प्लेयर लेंगे। विकेट कीपर में सबसे ज्यादा कंफ्यूजन है, कैसे देखते हैं। सबसे पहले देखिए विकेट कीपर से लोग तीन प्लेयर के जा रहे हैं, तीन प्लेयर के साथ जा रहे हैं। आपको ये गलती नहीं करनी है। मिनी ग्रैंड लीग की टीम क्रिएट करना तो दो विकेट कीपर, चार बैट्समैन, दो ऑलराउंडर, तीन बॉलर लेना। ग्रैंड लीग की टीम में भी वही सेम सेम चीज आपको करके चलनी है। लोग जा रहे हैं केवल दो बॉलर के साथ, आपको नहीं करना ये चीजें। बॉलिंग सेक्शन से तीन प्लेयर इजिली रहते हुए दिखाई देंगे ही देंगे और ये मैक्सिमम लोग वो गलती करके चल रहा है, आप नहीं करना प्लीज। अब दोस्तों कॉम्बिनेशन की बात करते हैं। कॉम्बिनेशन जो हम बनाएंगे ना, जो टीम पहले बैटिंग करे उसके छह प्लेयर लेके जाना, जो भी टीम पहले बैटिंग करे, और जो टीम पहले बैटिंग करेगी उसके जीतने के चांसेस भी हाई रहेंगे इस मैच के लिए। और हमारा जो कैप्टन वाइस कैप्टन होगा आज इस मैच में, वो होगा बैटिंग और विकेट कीपर सेक्शन से, इसी दोनों सेक्शन से बनाएंगे। कौन प्लेयर होने वाले हैं ये अगले पेज पे बताऊंगा। फिलहाल आप एनालिसिस समझते चलिए कि किस सेक्शन से हम किस प्लेयर को लेने वाले हैं, आपको बहुत क्लैरिटी मिल जाएगा। फिर हम चलेंगे वहां पे grand league pick, captain vice captain, fix player, ये सब बताऊंगा। ड्रॉप प्लेयर, क्लियर किसको ड्रॉप करना है, ये सब बताऊंगा। अब देखिए गाइस, इतना सब कुछ रिसर्च करने के बाद हमने शुरू में ही बताया है आपको मेगा ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से हम वीडियो करते हैं कि आपको एक रुपए में पांच मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने के लिए ऑफर बताने वाला हूं। आपको कुछ नहीं करना है, My11Circle आपको दे रहा है ये ऑफर। आपको लिंक मैं दे चुका हूं डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में। सबसे पहले तो डाउनलोड करिए, रजिस्टर करिए, और रजिस्टर करने के एक घंटे के अंदर अगर मैं आपको बता रहा हूं, अगर आप डिपॉजिट करते हो, ठीक है, तो आपको मिलेंगे केवल एक रुपए में पांच मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने का मौका। और ये कैसे मिलेगा ये मैं आपको थोड़ा समझा देता हूं। अगर आप दो सौ रुपए भी डिपॉजिट करते हो तो पांच मेगा कॉन्टेस्ट आप ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप सौ से एक सौ निन्यानवे डिपॉजिट करोगे तो तीन मेगा कॉन्टेस्ट, अगर आप पचास रुपए से निन्यानवे रुपए डिपॉजिट करोगे तो पांच मेगा कॉन्टेस्ट एक रुपए में केवल डिपॉजिट कर पाओगे। और मैं तो कहूंगा कहां फोर्टी नाइन लगाते हो, फिफ्टी नाइन लगाते हो, आप फोर्टी नाइन को मल्टीप्लाई करिए फाइव से, आपके वैसे भी टू फिफ्टी रुपीज हो जाते हैं। और आप केवल दो सौ रुपए डिपॉजिट करोगे तो पांच मेगा कॉन्टेस्ट केवल पांच रुपए में, ठीक है। और मैं कहूंगा यार यही वाला डिपॉजिट कर लो, क्योंकि कहां ढाई सौ लगाओगे और यहां आपको मिल जाएंगे केवल पांच रुपए। और ये नहीं, ये जो कॉन्टेस्ट है ना मेरे भाई, मैं आपको बता दूं यहां पर पहला प्राइस ही एक करोड़ का होता है, शुरुआत ही एक करोड़ से है। इसके अलावा बहुत बड़े बड़े प्राइजेस हैं, ठीक है। तो कैलकुलेट कैलकुलेशन करके भी अगर आप इन्वेस्टमेंट करोगे ना, सबसे बेस्ट ऑफर है आज की इस मैच के लिए। दो सौ डिपॉजिट कर लेना और फिर मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना। मेगा कॉन्टेस्ट का टीम भी मैं देता हूं, बाकी जो प्रेडिक्शन फॉलो करते जाओ उसके अकॉर्डिंग आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लेना। और यही नहीं, अगर आप पहली बार डिपॉजिट करोगे तो आपको मिलेंगे, जो डिपॉजिट आप करने वाले हो ना उस पर मिलने वाले हैं बीस परसेंट का extra cash. Logical twenty code use कर लेना बस, बीस पर, यानी कि मैं आपको बता दूं इसका भी कैलकुलेशन, अगर आप दो सौ रुपये डिपॉजिट करोगे दो सौ चालीस रुपये आपको मिलेंगे, पांच सौ रुपये डिपॉजिट करोगे तो छह सौ रुपये मिलेंगे, हजार रुपये डिपॉजिट करोगे तो आपको मिलेंगे यहां पर बारह सौ रुपये।
इतना बड़ा ऑफर आपको पूरी फैंटेसी की फील्ड में मैं आपको गारंटी दे रहा हूं कि कहीं भी मिलता हुआ दिखाई नहीं देगा, तो इसका लाभ उठाइए। 1500 का कैश बोनस भी आप सबके लिए लेके आया हूं, ठीक है। बस हाँ, थोड़ा सा सेंसिबली खेलिएगा, संभल के खेलिएगा, ऐसे गेम्स जो है ना आपको पता ही है हैबिट फॉर्मिंग होता है इसके लिए। अब मैं आगे बढ़ रहा हूं और आपको बताता हूं, ये दो वीडियो अगर आपने नहीं देखा देख लेना, मैं इससे पहले भी बोला हूं आपको ये दो वीडियो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप चैनल पर नए हो तो आपको बता दूं ये तीन टीम वाला फॉर्मूला जरूर अप्लाई करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये पांच गलतियां जो लोग करते जा रहे हैं इसको नहीं करना। चलिए मैं बात करता हूं सबसे पहले दोस्तों विकेट कीपर सेक्शन से कि हम किसको लेके चलने वाले हैं। तीन इंपॉर्टेंट प्लेयर है जिसमें सबसे पहले जॉश बटलर है, संजू सैमसन है और फिर ईशान किशन है। सबसे पहले जॉश बटलर के फॉर्म को देखते हैं, बहुत गजब के फॉर्म में है, शतक यहां बना रहे हैं, यहां भी बना रहे हैं। अगर आप इन तीनों मैच को के एवरेज को कैलकुलेट करोगे, ठीक है, ये ऑलमोस्ट हो जाते हैं दोस्तों 215 रन, ठीक है। और 215 को अगर आप डिवाइड करोगे तो 60 प्लस एवरेज के साथ ही आता है, लेकिन यहां पर देखेंगे तो 40 का एवरेज इनका ओवरऑल है। हेड टू हेड में जरूर आपको 60 के एवरेज के साथ ही परफॉर्म करते दिखाई देते हैं। फिर भी आप एक अगर एक रिस्क टेकर हो तो मैं आपको यही कहूंगा कि इस प्लेयर पे आज की इस मैच में रिस्क लेकर के चलिए ड्रॉप करने का, ये हो सकता है आज इस मैच में फ्लॉप होते दिखाई दे। और जैसा कि ट्रैक रिकॉर्ड रहा है इस पिच पर भी, मैं आपको शुरू में भी एनालिसिस में भी समझाया हूं, पिच रिपोर्ट जो समझाया हूं वहां भी, तो आपको दिखे हैं कि एक न एक ओपनर फ्लॉप होते दिखते हैं, इसके लिए आप इस पर रिस्क लेके चलिए। फिर हम बैक करेंगे जायसवाल को, और या फिर यहां पर देखते हैं सबसे पहले संजू सैमसन की बात करते हैं। संजू सैमसन कंसिस्टेंसी के मामले में बहुत अच्छे लग रहे हैं, यहां पर देख सकते हो अड़सठ उनहत्तर, उससे पहले जो भी रन बना है लगातार रन बनाते आ रहे हैं, इंटेंट अच्छा है। मैं आपको यह कहूंगा विकेट कीपिंग का बैकअप भी चूंकि रहता है तो आप इनको बाय डिफॉल्ट फिक्स लेकर के जाइए, बाय डिफॉल्ट फिक्स लेना अपनी टीम के अंदर, ये खिलाड़ी आपको इजीली उतना पॉइंट दे देंगे कि ड्रीम टीम के अंदर आ जाएंगे। ईशान किशन विकेट कीपिंग के बैकअप के साथ मुंबई की टीम में सेफ ऑप्शन हो जाते हैं, और इनफैक्ट मैं तो आपको यही कहूंगा रोहित शर्मा से तो ज्यादा ही सेफ हो जाते हैं। क्यों? रोहित शर्मा मूवमेंट के सामने स्ट्रगल करते हैं, लेकिन ईशान किशन अगर ये टिक जाएंगे पावर प्ले के अंदर तीन चार ओवर तक भी, तो भी आपको इजीली ड्रीम टीम में आ जाएंगे। क्यों? क्योंकि यार विकेट कीपिंग का बैकअप रहेगा इसके लिए, तो इन्हें भी हम अपनी टीम में फिक्स लेके जाएंगे। बैटिंग सेक्शन से देखते हैं कि किसे हम लेने वाले हैं, किसे ड्रॉप करने वाले हैं। सबसे पहले राजस्थान की टीम से हम देखेंगे जायसवाल पे, यशस्वी जायसवाल जो कि पावर प्ले में अभी तक सात मैच के अंदर छह मरतबा आउट हो चुके हैं, और इनका रिसेंट फॉर्म भी देखेंगे तो कुछ बहुत ज्यादा खास रहा नहीं है। ये और बात है कि कुछ कुछ रन बना करके चौबीस रन भी बना करके ड्रीम टीम में आ गए, और हम जो टीम बनाने वाले हैं वो ऐसे ही बनाने वाले हैं कि किस प्लेयर के चांसेस ज्यादा है कि वो ड्रीम टीम में आए। यानी कि ड्रीम टीम में आने के हिसाब से अगर आप टीम बनाओगे तो आप इस चक्कर में केवल नहीं रहोगे कि कौन शतक बनाने वाला है, कौन पचास बनाने वाला है। आप इस, इस सेंस के हिसाब से टीम बनाओगे कि कौन मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन आकर के तीस पैंतीस रन भी बना के जाएंगे, कौन मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन ऐसे ऑलराउंडर आकर के जो दो ओवर बॉलिंग भी कर जाएंगे, बीस पच्चीस रन भी बनाने वाले हैं। ये सोच के चलोगे तो आपकी कॉम्बिनेशन कभी ना कभी वर्क कर जाएगी, याद रखना। सो मैं बात कर रहा था यशस्वी जायसवाल की, जैसे कि मैंने आपको बताया कि बटलर पे आपको रिस्क लेकर के चल, रिस्क लेकर के चलना है। ये और बात, इनका ट्रैक रिकॉर्ड पावर प्ले के अंदर ज्यादा खराब है, लेकिन ये इतना रन बना देंगे कि ड्रीम टीम में आ जाएंगे। जब बटलर को आप ड्रॉप करने का रिस्क लेके जाए तो आपको, चूंकि बटलर जब रन, जब वो सिंगल डिजिट में आउट होंगे तो ड्रीम टीम से बाहर हो जाएंगे, विकेट कीपिंग नहीं करते, इसके लिए मैं बता रहा हूं आपको। अगर दस रन बनाने से पहले भी आउट हो गए तो वो बाहर हो जाएंगे, फिर ये ड्रीम टीम में आएंगे तो आप इस, इनको, इनको फिक्स लेके जाना जायसवाल को अपनी टीम में। शिमरॉन हिटमायर मिडिल ऑर्डर में खेलते जरूर है, पांच नंबर पे आते हैं और इनको बहुत कम लोग लेके जा रहे हैं, और जाए भी क्यों ना यार, इनका आप देख सकते हो ट्रैक रिकॉर्ड, ठीक है।
उतना रन भी नहीं बना पा रहा है कि इजीली ड्रीम टीम में आए। वैसे ड्रीम टीम में आने के लिए नहीं यार 20-22 प्लस से ज्यादा रन होना जरूरी होता है, और अगर उतना रन है तो वो भी रिस्क है, लेकिन फिर भी कई बार होता है कि वो आ जाए फील्डिंग विल्डिंग के पॉइंट वगैरह दे करके। तो यहाँ पर देखिए तेरह ग्यारह चौदह इस तरीके से बना रहे हैं और ओवरऑल परफॉर्मेंस भी हमें उतना कुछ खासा नहीं लग रहा है, आप रिस्क लेके चलिए ड्रॉप करने का। ध्रुव जुरेल फिर इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, केवल पांच परसेंट लोग लेके तो जा रहे हैं, बट नंबर्स इनके काफी आपको आउटस्टैंडिंग दिखेंगे। और ध्रुव जुरेल जब आप टॉप ऑर्डर में से किसी एक प्लेयर को रिस्क लेके चल रहे हो तो इस प्लेयर को अपनी टीम में राजस्थान के पहले बैटिंग में जरूर कवर करिए। पहले बैटिंग में इनकी नंबर, इनकी बैटिंग अगर आएगी तो वो इजीली बीस पच्चीस तीस रन बना करके जाएंगे और फिर आपको ड्रीम टीम में इजीली आते दिखाई देंगे। बात करते हैं यहां पर मुंबई की टीम से हम किसे लेने वाले हैं और किसे ड्रॉप करने वाले हैं। सबसे पहले तो आप रोहित शर्मा को ही देखें, जैसा कि मैंने ईशान किशन के बारे में बताया कि ईशान किशन को हम अपनी टीम में बाय डिफॉल्ट फिक्स लेके जाएंगे, और रोहित शर्मा जो कि स्ट्रगल करते हैं किसके सामने, मूवमेंट के सामने, ये पिच वैसा ही है, नए बॉल से ये स्ट्रगल करेंगे और मैं, मैं, मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूं कि ये खिलाड़ी आज की इस मैच में फ्लॉप होते दिखाई दे सकते हैं। क्यों? क्योंकि इनका आप देखेंगे ना आखिरी का चार मैच, आप इनका एवरेज कैलकुलेट करो, जो भी कैलकुलेशन आपका आएगा वो यहां हेड टू हेड बीस रन के हिसाब से और यहां ओवरऑल तीस रन के हिसाब से, ये उससे काफी ऊपर चल रहा है और हो सकता है इस मैच में ये फ्लॉप होते दिखाई दे according to pitch and according to जो सामने प्लेयर्स है उसके, तो इन पे रिस्क लेके चलिए। सूर्य सूर्य कुमार यादव आज की इस मैच के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे, टी ट्वेंटी फॉर्मेट के काफी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, अगर टिक गए तीन चार ओवर भी तो ये आपको इजीली बढ़िया स्कोर करके जाएंगे। अब यही है कि इनको सीबीसी कब करके चलना है ये ज्यादा बड़ा सवाल है, तो वो मैं, मैं आगे बताने वाला हूं, लेकिन इसे आज इस मैच के लिए आप बैक करके चल सकते हो। बैक इन द सेंस कि इन्हें आपको अपनी टीम में फिक्स लेके जाना है कि ये आपको इतना स्कोर बनाएंगे, तीस, तीस रन तो मैं मान के चल रहा, पच्चीस तीस तो इजीली बना करके जाएंगे जहां ये ड्रीम टीम में आएंगे। वहीं तिलक वर्मा भी आज के इस मैच के लिए क्रूशियल पिक होंगे। अगर आप इस पे रिस्क लेके चल रहे हो सीधा सीधा इन पे रोहित शर्मा पे, तो आप इस प्लेयर को बैक करिए। नंबर काफी कमाल के, रिसेंट भी आप देखेंगे, देखेंगे तो इतना रन बना रहे हैं कि इजीली ड्रीम टीम के अंदर आ रहे हैं, इकतीस है, थर्टी फोर है, फिक्स लेके जाइए अपनी टीम के अंदर बाय डिफॉल्ट। अब बैटिंग से आपने समझा कि कैसे हम प्लेयर्स को लेंगे, जो मैंने स्ट्रक्चर बताया कि चार पांच चार बैट्समैन के साथ आपको जाना है उसके हिसाब से। अब दोस्तों बैटिंग से ही कुछ और प्लेयर है उसके बारे में देख लेते हैं और फिर चलेंगे ऑलराउंडर पे, फिर आएंगे बॉलिंग पे। बैटिंग में हमारे पास रोमन पवेल है और यहां से है टिम डेविड। अब देखिए टिम डेविड खेलते हैं अगर तो जीएल वगैरह में ट्राई करना है केवल, लेकिन मुंबई के पहले बैटिंग में हम कवर करके चलेंगे। मुंबई के पहले बैटिंग में इनके पास टाइम ज्यादा होगा कि ये आपको फ्रीली स्कोर करते दिखे। हालांकि इनका आप ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे तो ये भी उतना स्कोर नहीं बना पा रहे कि ड्रीम टीम में तेरह है चौदह, उससे पहले अच्छा खासा स्कोर किया था। फिर भी पहले बैटिंग में अगर आप इनको लेंगे तो वहां पे अगर आप कुछ ओवर की बॉलिंग इनसे, कुछ ओवर की बैटिंग भी इनसे एक्सपेक्ट कर रहे हो ना, तो भी आपको अच्छा स्कोर करके जा सकते हैं। रोमन पवेल उतना ज्यादा सक्सेसफुल साबित नहीं हो पाए हैं, तो ये ये एक आप ना जीएल वगैरह में ट्राई करना, लेकिन किस इनिंग में ट्राई करना है ये मैं आपको ग्रैंड लीग वाले पेज पे बताने वाला हूं कि किस इनिंग में इनकी जगह बन पाती है। फिलहाल के लिए अपनी टीम से आप इन पे रिस्क लेके चल सकते हो छोड़ने का। लेकिन ऑलराउंडर से जो दो प्लेयर है राजस्थान की टीम से, वो इंपॉर्टेंट रहेंगे जिन्हें आपको बैक करना है। सो ऑलराउंडर सेक्शन में सबसे पहले ट्रेंट सॉरी क्या रियान पराग की बात करते हैं। रियान पराग जिनका नंबर अगर आप देखेंगे तो आपको ठीक ठाक दिखेगा, इतना भी नहीं, और सबसे ज्यादा हिट लगाते आ रहे हैं, ये टिक जाएंगे तो आपको इजीली एक आध ओवर खेल करके भी ड्रीम टीम में आ जाएंगे। तो अपनी टीम में इनको सेकंड बैटिंग के अंदर लेके जाइए। सेकंड बैटिंग में हाई चांसेस रहेंगे कि ये आपको अपनी पावर हिटिंग का इस्तेमाल करते हुए इजीली स्कोर करेंगे अच्छा खासा और फिर ड्रीम टीम के अंदर आ जाएंगे। यानी कि कम रन, कम बॉल में ज्यादा रन बनाने का जो अभी ट्रेंड चल रहा है उसमें यहां पे आपको रियान पराग का रोल अदा होता दिख सकता है। यहां पर बात करेंगे रवि रविचंद्रन अश्विन की, बेहतरीन स्पिनर्स में से एक है, वर्ल्ड क्लास की बात मैं कर रहा हूं, वर्ल्ड लेवल पे आपको आराम से कवर करके चलना चाहिए। मैं कहूंगा आप इस प्लेयर को अपनी टीम में बाय डिफॉल्ट फिक्स लेके जाइए, क्योंकि गेम जैसा जैसा बढ़ेगा, ठीक है, थोड़े बहुत तो टर्न देखने को मिलते ही हैं। वहां पे अगर एक विकेट भी आप इनसे एक्सपेक्ट करके चल रहे हो कि ये ले लेंगे तो चांसेस बढ़ जाएंगे कि आपको ड्रीम टीम के अंदर आ जाए, क्योंकि कुछ ओवर की बैटिंग ये आपको इस मैच में करते दिखाई देने वाले हैं, ऐसा मैं मान के चल रहा हूं अंत तक। यहां पर मैं आपको ऑलराउंडर सेक्शन से मुंबई की टीम से भी बता ही देता हूं कि किसे हम लेकर के चलने वाले हैं। सबसे पहले हार्दिक पांड्या का नाम आपको दिखेगा, जो पूरे चार ओवर बॉलिंग करते हैं, बैटिंग आ जाए तो बैटिंग से भी आपको इजीली हिट वगैरह लगाते हुए दिखते ही है। और जैसा कि मैंने बताया पिच के बारे में कि पिच पर एक्स्ट्रा पेस मिलता है और मूवमेंट होता है, और ये पावर प्ले के बॉलर भी हैं, है ना, एक्सपेक्ट करके चलना कि पावर प्ले में इन्हें भी विकेट मिल सकता है, है ना, कंसिडरिंग जसप्रीत बुमराह। तो या आप फिक्स लेके जाइए अपनी टीम के अंदर, सबसे सेफ ऑप्शन रहेंगे आज के इस मैच के लिए हार्दिक पांड्या, ठीक है, बैटिंग से बॉलिंग से सब चीज से। रोमारियो शेफर्ड बैटिंग बहुत नीचे आ रहा है, हालांकि हिटिंग एबिलिटी बहुत अच्छा है, लेकिन देखिए कब कब कारगर होते दिख रहा है, ठीक है, बहुत कम टाइम में, आखिरी के पांच मैच में एक बार आपको दिखेंगे, यानी कि विनिंग रेशियो आप बहुत कम देखेंगे इनका कि ये ड्रीम टीम में आते हैं, ड्रीम टीम में आने का रेशियो, तो आप इन पर रिस्क लेके चलिए। मोहम्मद नबी की अगर मैं बात करूं तो देखिए वैसे तो आपको लेफ्ट हैंडर्स दिख जाएंगे, बहुत ज्यादा नहीं, बट हाँ मतलब एक दो दिख जाएंगे, आप ईशान किशन को कंसिडर करेंगे तो भी, लेकिन स्पिन को बहुत ज्यादा हेल्प नहीं रहता इस पिच से, तो इसके लिए मोहम्मद नबी की जगह शायद टीम में ना बने और इन पर आप रिस्क ले सकते हो छोड़ने का। बैटिंग भी बहुत नीचे आती है, तो इसके लिए आप इन पे रिस्क ही लीजिए, ऑलराउंडर से थोड़ा सा कॉम्पैक्ट रखिए, कम प्लेयर्स रखिए, फिर बॉलिंग से आप एक प्लेयर बढ़ा दीजिए, ठीक है। ऑलराउंडर से जैसा मैंने बताया स्ट्रक्चर में उतने ही प्लेयर हम लेकर के चलेंगे। बॉलिंग से हम किस किस को लेंगे ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। आज रहेगा कि किसको किसके किसको किसके साथ डिफरेंशियल लेके जा रहे हो, सबसे पहली चीज, क्योंकि पावर प्ले में जो बॉलिंग कर रहे हैं दोनों प्लेयर को शायद ही विकेट मिले, जो डेथ में बॉलिंग कर रहे हैं दोनों प्लेयर को शायद ही विकेट मिले। फिर हम लेंगे किसको, सबसे पहले राजस्थान पे नजर डालिए, ट्रेंट बोल्ट दिखेंगे, बहुत ही बेहतरीन लेफ्ट आर्म पेसर है, बहुत अच्छे नंबर आपको दिखाई देंगे। हालांकि आप इनका देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म जहां पर बंडल से विकेट मिले हैं इनको, लेकिन मैक्सिमम मैच में विकेटलेस गया है। तो जैसा पिच है दोस्तों, अगर आप ट्रेंट बोल्ट को आज इस मैच में पहले बॉलिंग के अंदर लेकर के जाओगे ना, तो इनके चांसेस हाई रहेंगे कि आपको विकेट निकाल करके जाए, क्योंकि वहां एक्स्ट्रा मूवमेंट मिलता दिखाई देगा और सामने जो प्लेयर्स होंगे वो होंगे रोहित शर्मा, ठीक है, ईशान किशन, वहां पे चांसेस बढ़ जाएंगे कि ये विकेट निकाल करके चले जाए। आवेश खान की बात करें, सात परसेंट लोग केवल लेके जा रहे हैं, पूरे चार ओवर बॉलिंग करते हैं, 54 में 63 विकेट है, चार मैच में केवल नौ विकेट है।
मुंबई के खिलाफ में। पाँच में पाँच विकेट है इस पिच पर, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर, ग्रैंड लीग के सबसे ट्रंप प्लेयर में से एक हो सकते हैं। इनफैक्ट इनको अपनी टीम के अंदर मैं तो यही कहूंगा पहले बॉलिंग हो या फिर सेकंड बॉलिंग, आप इनको कंसीडर करना, बैक करना, ये अच्छा विकेट निकाल के देंगे, तब जाकर के आपको कुलदीप सेन पे रिस्क लेके चलना है ड्रॉप करने का। उतना बढ़िया है ना, ये विकेट लेने में सफल नहीं होते दिखाई दे रहे हैं, आप इन पर रिस्क ही लेके चलिए, वो ज्यादा सेफ ऑप्शन रहेगा। राजस्थान की टीम से आपको यूजी चहल दिखेंगे, जिनका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत बढ़िया आपको दिखाई देगा। इनफैक्ट पूरे आईपीएल की हिस्ट्री में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले खिलाड़ी यही है। अगर आपको नहीं पता तो मैं बता दूं, रिसेंटली भी काफी बढ़िया परफॉर्म करके आ रहे हैं। इस पिच पर लगभग चार मैच हुए और चारों मैच के अंदर ड्रीम टीम के अंदर आ रहे हैं। आप इनको अपनी टीम में बाय डिफॉल्ट वैसे तो फिक्स लेना, लेकिन सेकेंड बॉलिंग के अंदर लेके जाना। क्यों? क्योंकि सेकंड बॉलिंग में ऐसे पिचेस पे हाई हाईली चांसेस रहेंगे कि आपको विकेट निकाल के जाए। जैसा ट्रैक मैंने बताया कि सेकंड बॉलिंग में स्पिनर्स को ज्यादा विकेट मिले हैं पिच के हिसाब से, जो मैंने बताया उसके अकॉर्डिंग, तो आप इनको वैसे लेके जाइए। मुंबई के टीम से हम किस बॉलर के साथ जाए? सबसे पहले आपको गिराल्ड कोटजी दिख जाएंगे और फिर जसप्रीत बुमराह का नंबर आ जाए। तो गिराल्ड कोटजी की अगर मैं बात करूं तो ये खिलाड़ी आपको ओपन करते दिखाई जरूर देते हैं। पिछला दो मैच ऐसा इनका गया है जहां ये अपनी फ्रिक्वेंसी से सबसे ज्यादा हाई अपर लेवल पे विकेट लेते दिखाई दे रहे हैं, चार विकेट तीन विकेट। इस मैच में हाई चांसेस है कि ये फ्लॉप हो जाए। क्यों? क्योंकि राजस्थान के प्लेयर इनको बहुत संभल के खेलेंगे और बहुत संभल के खेलने पे इनको इनको डिफेंड करेंगे, डिफेंडिंग मोड में, वहां पे विकेटलेस चले जाएंगे ये, तो आप इन पे रिस्क लेके चलिए ड्रॉप करने का। लेकिन श्रेयस गोपाल, जैसा कि मैंने बताया, इस पिच पर सेकेंड इनिंग के अंदर कैसा हेल्प रहता है स्पिनर्स के लिए, रहता है, विकेट मिलते हैं, दो तीन विकेट तो हर मैच में स्पिनर्स निकाल रहे हैं, एक तो चहल लेके आप जा सकते हो। सेकेंड बॉलिंग अगर आए ना तो आपने श्रेयस गोपाल को कंसिडर जरूर करना, वहां पे इनको विकेट मिल सकते हैं सेकेंड बॉलिंग के अंदर, यहां पे हाई चांसेस रहेंगे। उसके बाद बात करें जसप्रीत बुमराह की, one of the finest bowler, मतलब आपको क्या बताऊं, बहुत अच्छे पिक रहेंगे आज इस मैच में। लेकिन लेना कब है, अगर आप चाहते हो कि आपको ज्यादा विकेट निकाल के देके जाए तो आप इनको सेकेंड बॉलिंग में लेके जाइए। सेकेंड बॉलिंग में क्या होता है जसप्रीत बुमराह जैसे प्लेयर का, मैं आपको बता दूं, पांच छह नंबर तक अगर विकेट नहीं भी मिला है, अगर दो विकेट इनके दो ओवर बचे हैं, आखिरी में छह छह नंबर के बैट्समैन अगर बैटिंग कर रहे हैं, आकर के ये दो विकेट इजीली निकाल करके जाएंगे। वहां प्रेशर होता है और प्रेशर में इसके बॉल को झेल नहीं पाते प्लेयर्स। ये बहुत अच्छा बॉल करते हैं, यॉर्कर डालते हैं बढ़िया, फिर बॉलर फंस जाते हैं, मिडिल ओवर के जो बैट्समैन होते हैं वो, और जो बॉलर बैटिंग करने आते हैं वो तो इजीली इनके बॉल पे आउट होते हैं। यानी आखिरी ओवर में तो कई बार दो तीन विकेट इजीली इनके इनसे आप एक्सपेक्ट कर ही सकते हो। अब यहां पर दोस्तों जब टेल हेडर होगा तब, लेकिन ठीक है, यहां पर एक और प्लेयर है आकाश माधवाल, जिन्हें आपको बैक करना है, चूंकि हम कोटजी पे रिस्क लेके चल रहे हैं, ठीक है, आज के इस मैच में, तो आपको इस प्लेयर को बैक करना है आकाश माधवाल को। लेकिन मुंबई के पहले बॉलिंग में, मुंबई अगर पहले बॉलिंग करेगी तो हम आकाश माधवाल को कंसिडर करके चलने वाले हैं अपनी टीम के अंदर। यहां तक कोई डाउट है तो please let me know in the comment section, comment करके हमें बताइए। अब मैं आपको दोस्तों चलिए बताता हूं ग्रैंड लीग पिक, यानी कि ग्रैंड लीग के ट्रम्प प्लेयर कौन हो सकते हैं, क्यों हो सकते हैं, ये यहां देखते हैं, फिर इनिंग वाइज चलते हैं। सबसे पहले है यहां पर टिम डेविड।
छह नंबर पे आते हैं, तेरह परसेंट लोग लेके जा रहे हैं, हिटिंग एबिलिटी बहुत ज्यादा है, अगर ये दस से बारह बॉल भी खेलेंगे, ठीक है, तो 22 प्लस विकेट रन मान करके मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूं। इजीली आप इनको कंसिडर करिए, लेकिन किस इनिंग में करना है यह भी बताऊंगा। ध्रुव जुरेल के साथ भी सेम कहानी है, छह नंबर पे आते हैं खेलने, और वहीं पर आवेश खान यार पूरे चार ओवर बॉलिंग करते हैं, बेहतरीन बॉलर हैं, और या आपको ना पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करते दिखाई देते हैं। अगेन आकाश माधवाल ये भी बढ़िया बॉलिंग करते हैं, डेथ में भी बॉलिंग करते दिखाई देते हैं बुमराह के साथ में। यानी कि मैं आपको बता सकता हूं कि ये दो प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है आज इस मैच में, और इन दोनों प्लेयर को बहुत लाइटली दोनों टीम के बैट्समैन लेते हुए आपको दिखाई देने वाले हैं। फिर यहां पर श्रेयस गोपाल, इन्हें भी ट्रंप पे लेना है क्योंकि सारे के सारे लोग केवल चहल के साथ जाएंगे, बट श्रेयस गोपाल को कब लेना है ये चलिए बताता हूं। इनिंग वाइज अगर आपको प्लेयर्स को लेना हो ना तो आरआर यानी राजस्थान पहले बैटिंग करे तो आप ना ध्रुव जुरेल को अपनी टीम में एज अ ट्रंप यूज करके चलिए, फिर यहां पर आवेश खान को एज अ ट्रंप यूज करिए, श्रेयस गोपाल को एज अ ट्रंप यूज करिए, और फिर आकाश माधवाल को एज अ ट्रंप यूज करिए। लेकिन राजस्थान जब पहले बॉलिंग करे तो आपको एक प्लेयर को बढ़ा देना, वो है टिम डेविड। इन्हें बना बढ़ा देना अपनी टीम में ग्रैंड लीग के ट्रंप प्लेयर में। यहां से कम से कम दो या तीन प्लेयर आपकी हर टीम के अंदर होने चाहिए। फिर आवेश खान है, आकाश माधवाल, श्रेयस गोपाल। और यहां से जो ट्रंप बताता हूं यह हमेशा होता हुआ भी दिखाई देता है। अब मैं आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पे लेके चलता हूं। उससे पहले दोस्तों आपको बता दूं ड्रॉप किस किस प्लेयर को हम करके चलने वाले हैं। ये लिस्ट मैं देने वाला हूं कि जिसे हम ड्रॉप करके चलने वाले हैं। और देखिए ये क्यों हम चलेंगे ड्रॉप करके, ये मैंने पीछे एनालिसिस में बताया। तो अगर आप नहीं देखे हो ना, यहाँ पे आए हो तो आप जाकर के पहले वो देखिए, एनालिसिस वाला पार्ट देखिए, वो बहुत क्लैरिटी देगा आपको कि बटलर को क्यों ड्रॉप करके चलना है। आपको बटलर पे रिस्क लेके चलना है ड्रॉप करने का, रोवमैन पॉवेल पे ड्रॉप करने का रिस्क लेना है, हेटमायर पे ड्रॉप करने का रिस्क लेना है, रोहित शर्मा पे ड्रॉप करने का रिस्क लेके चल सकते हैं। क्यों करके चल सकते हो ये क्यों मैंने बताया है जस्ट पीछे, तो जाकर के जरूर सुनिए। दस पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा लगाओगे ना तो आप हर मैच में यूनिक टीम बना पाओगे। उसके बाद मोहम्मद नबी पे रिस्क लेके चलिए, रोमारियो शेफर्ड पे रिस्क लेके चलिए, कुलदीप सेन पे रिस्क लेके चलिए, ये रिस्क आपको लेके चलना है। तो फिर हम कैप्टन वाइस कैप्टन किसको करेंगे आज इस मैच में, उससे पहले आपको ये बता दूं कि अभी तक राजस्थान की टीम से कौन कौन प्लेयर कैप्टन वाइस कैप्टन बन चुके हैं। कौन है? बुमराह एक बार कैप्टन बन चुके हैं, सॉरी ये मुंबई की टीम हो जाएगी, की टीम हो जाएगी। कौन कौन है? बुमराह, आकाश माधवाल वीसी बन चुके हैं, कोएट्जी है, बुमराह अगेन ईशान किशन है और रोमारियो शेफर्ड है। यहां देखेंगे राजस्थान की टीम की तरफ से तो हमारे पास कौन है? Samson, Parag, Trent Boult, Buttler, Samson again Parag और बटलर है। फिर तो ये प्लेयर्स अभी तक बहुत आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के साथ आ चुके हैं। बट आज इस मैच में हम किसे कैप्टन करेंगे वो मैं आपको बता देता हूं। कैप्टन वो कैप्टन जो हम करके चलने वाले हैं, ठीक है, वो चलेंगे दोस्तों यशस्वी जायसवाल को सीवीसी करके चलेंगे। देखिए मैं यहीं आता हूं तो मुझे याद आता है बाय the way, है ना, वीडियो बहुत कम लोग लाइक करते हैं, केवल पंद्रह हजार का लाइक का टारगेट दे रहा हूं। अगर आप पूरी वीडियो यहां तक देखो ना तो मैं तो हंड्रेड परसेंट श्योर हूं कि अभी तक आप लाइक कर दिए होंगे। लेकिन अगर आप यहां पे डायरेक्ट देख रहे हो, सीबीसी सुनिए, आखिरी मैच में क्या क्या बताया था वो देख के आइए, आप पूरी वीडियो अभी देख करके आइए, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि आपको लाइक करना चाहिए या नहीं। फिर भी अगर आपको कोई चीजें पसंद नहीं आ रही है तो कॉमेंट करिए, मेरे लिए आपका कॉमेंट सर आंखों पर होता है। मैं सारे कॉमेंट्स को एनालाइज करता हूं, उसमें जो हमें सुधार करने की जरूरत थी वो करता हूं, और कई बार तो हमें बहुत अच्छे अच्छे कमेंट देखने को मिलते हैं। कमेंट जरूर करिएगा कोई भी चीज अगर नहीं समझ में आया तो, ठीक है। लाइक केवल पंद्रह हजार दे रहा हूं, प्लीज पूरा करिए, मुझे मोटिवेशन मिलता है थोड़ा सा। जायसवाल को सीबीसी करके चलना है, ठीक है, क्योंकि यह बहुत लंबा इनिंग इनका अभी तक ड्यू है। फिर यहां पर सैमसन को सीबीसी करके आपको चलना है, संजू सैमसन को, ईशान किशन को करके चलना है, और फिर तिलक वर्मा को।
ये आज की इस मैच के लिए ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन के कंटेंडरशिप में आपको रहते दिखाई देंगे। दो मेन बॉलर, दो बॉलर को भी मैंने दिया है यहाँ पर। कौन कौन है उसमें है आकाश माधवाल और एक है यहाँ पर आवेश खान। जैसा कि मैंने अभी जस्ट बताया ग्रैंड लीग पिक में, पहले बॉलिंग जिसकी भी हो उसे भी आप सीबीसी करके चल सकते हो, याद रखना इस बात को। अब ये कैप्टन वाइस कैप्टन हो गए, हमारे फिक्स प्लेयर कौन होंगे? अब देखिए ये जो फिक्स प्लेयर बताने वाला हूं ना, ये फिक्स प्लेयर रख करके सीवीसी जो मैंने बताया वो और जीएल पिक जो मैंने बताया वो, ये तीनों चीजें रख करके जो फाइनल टीम में देने वाला हूं वो दूंगा मैं अपने TELEGRAM Channel पे, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इनफैक्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट। हमारे फिक्स प्लेयर में होंगे संजू सैमसन और फिर ईशान किशन, तिलक वर्मा होंगे, उसके बाद सूर्य कुमार यादव होंगे, यशस्वी जायसवाल होंगे, हार्दिक पांड्या होंगे और फिर होंगे रविचंद्रन अश्विन।